ऋग्वेद से बासठ, सिक्सटी टू, विवाह और गर्भधारण। आपका गर्भ सुरक्षित हो। जिस प्रकार वायु के स्पर्श से सरोवर का पानी स्पंदित होता है, उसी प्रकार आपके गर्भ में पलता शिशु सदा श्वास युक्त हो। वह दस महीने तक गर्भ में पोषित होकर सप्राण जन्म ले। जैसे वायु, वन और सागर सतत स्पंदित रहते हैं, उसी प्रकार यह शिशु सतत स्पंदन युक्त रहते हुए जरायु से बाहर आए। शिशु दस महीने से गर्भ में सोता हुआ विश्राम कर रहा है। अब वहाँ से सुरक्षित बाहर आए। हमने औषधि दी है। हे औषधि देव, आप इसकी योनि को प्रशस्त कर खोल दें। इससे शिशु को बिना कष्ट बाहर आने में सहायता मिलेगी। इसकी माता को भी कोई कष्ट नहीं होगा। MadanMohan Tarun के द्वारा लिखित एवं उन्हीं के द्वारा पठित।